नमस्कार, SPN9news आप देख रहे हैं। राउज एवेन्यू कोर्ट ने दिल्ली एक्साइज कस्टडी मामले में आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद sanjay singh को पांच दिनों के लिए ईडी रिमांड पर भेज दिया है। अब sanjay singh 10 अक्टूबर तक ईडी की कस्टडी में रहेंगे। ईडी ने कोर्ट से sanjay singh से पूछताछ के लिए 10 दिन की हिरासत का अनुरोध किया था। कोर्ट के फैसले पर जब मीडिया ने sanjay से सवाल किया तो उन्होंने कहा कि नरेन्द्र मोदी अडाणी के नौकर हैं और हम अडाणी के नौकर से डरते नहीं। जितना अत्याचार जुल्म करना है करें, कोई दिक्कत नहीं, सारे आरोप गलत हैं। तो वहीं आम आदमी पार्टी ने गुरुवार को मोदी सरकार पर हमला बोलते हुए कहा कि sanjay singh को गिरफ्तार कर उन्हें चुप कराने की कोशिश की जा रही है। आम आदमी पार्टी ने केंद्र सरकार से कहा कि अगर उनके पास sanjay singh के खिलाफ कोई भी सबूत हो तो उसे पब्लिक करें। sanjay singh को ईडी ने 2021-22 की दिल्ली एक्साइज पॉलिसी मामले से जुड़ी मनी लॉन्ड्रिंग जांच के सिलसिले में बुधवार को गिरफ्तार किया था। तो वहीं केजरीवाल सरकार में मंत्री आतिशी ने दावा किया कि ईडी और सीबीआई की 500 से अधिक अधिकारियों ने पिछले 15 महीनों में आम आदमी पार्टी के नेताओं से जुड़े अलग-अलग स्थानों पर छापे मारे, लेकिन उनके खिलाफ उन्हें एक भी सबूत नहीं मिला। आतिशी ने कहा कि उन्होंने मनीष सिसोदिया के आवास, कार्यालयों और अन्य कई स्थानों पर छापे मारे, लेकिन उन्हें एक पैसे के भ्रष्टाचार का सबूत नहीं मिला और अब sanjay singh को निशाना बनाया गया है। आतिशी ने आगे कहा कि ईडी अधिकारियों ने sanjay के आवास के चप्पे-चप्पे पर छापेमारी की, लेकिन उन्हें कुछ नहीं मिला। उन्होंने सिंह को गिरफ्तार कर लिया क्योंकि वे लगातार केंद्र के भ्रष्टाचार के मुद्दे को उठाते आ रही हैं। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। देश और दुनिया की खबरों को लेकर अपडेट रहने के लिए आप देखते रहिए SPN9NEWS।